Hi friends, welcome back to your own channel Chak De with knowledge. Chak De with knowledge में एक बार फिर से आप सभी का हार्दिक स्वागत है। एक चैनल जो करता है बैंक की बात और बैंकर्स की बात, और आज का वीडियो है बैंक के पेंशनर्स के लिए। दोस्तों, आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं all India bank pensioners and retirees confederation यानी कि AIBPARC के जो सर्कुलर नंबर 08-22 जनवरी 25 2022। इस सर्कुलर का जो सब्जेक्ट है वो है Pension updation. वीडियो में आगे बढ़ने से पहले हमारा आपसे एक विनम्र निवेदन, दोस्तों chak de with knowledge आपका खुद का चैनल है। ये channel bankers, pensioners, family pensioners के सभी मुद्दों को टाइम टू टाइम उठाता रहता है और उनसे रिलेटेड जो भी न्यूज़ होती है उसको लेके आपके सामने आता है। तो हमारे चैनल को यानी कि आपके खुद के चैनल को सब्सक्राइब करना और नोटिफिकेशन बेल को क्लिक करना ना भूलिएगा। और रेफरेंस में please be made to our earlier circular 7-22 dated 21 January 2022, wherein we apprised our members about the direction of the Supreme Court to IBA in regard to submission of an appropriate report regarding the decision taken on the proposal. ये वही बात कर रहे हैं जो हम आपको अपने पिछले वीडियो में सुप्रीम कोर्ट का डिसीजन जो उसने दिया है कि आईबीए को अपना रिपोर्ट सबमिट करनी है 3 महीने के अंदर, और अगर नहीं कर पाए तो इंटरिम रिपोर्ट सबमिट करनी है, उसके बारे में बताया गया है स्टार्ट में। If final decision cannot be reached, the IBA must submit interim report before the next date of hearing. We already told you. We also apprised you that we are in close coordination with the original petitioners and with All India Punjab National Bank Retired Officers Association who are steering the case. तो ये रेगुलर टच में है उसके में। Our affiliate Arise of Indian Overseas Bank has impleaded in the matter and are vigorously following up the case with the original petitioners. दूसरे पॉइंट पर इन्होंने लिखा है कि सभी पेंशनर्स के माइंड में एक पॉजिटिव साइन आया है इस डिसीजन के बाद, और बहुत सारे पेंशनर्स जो अपनी ओल्ड एज में है वो चाहते हैं कि उनके लाइफ स्पेन में ही ये डिसीजन जल्दी से जल्दी आ जाए, और सभी बैंकिंग इंडस्ट्री के रिटायरीज इस ओर बड़ी आशा भरी नज़रों से देख रहे हैं। थर्ड पॉइंट में बताया गया है कि AIBPARC समय समय पर डिफरेंट डिफरेंट लोगों के साथ, जैसे कि IBA, DFS, ministry of finance, सभी गवर्नमेंट के एश्योरेंसेज, राज्यसभा कमेटी, इन सभी के साथ फॉलो अप करती रही है, जिसका अभी तक का रिजल्ट ये है। AIBPARC को पूर्ण आशा और विश्वास है कि आईबीए जल्द से जल्द अपनी पॉजिटिव रिपोर्ट सौंप देगा। बैंक रिटायरीज की यूनियन आईबीए को ऑलरेडी बता चुकी है कि जो एक्चुरीज की कैलकुलेशन है Pension updation को लेके, कॉर्पस को लेके, वो बिल्कुल ही गलत है और डिफरेंट डिफरेंट एजुम्पशन लिए गए हैं जो कि अनरियलिस्टिक हैं, अनरीजनेबल हैं।
एजुम्पशंस जो कंसीडर करने चाहिए वो रियलिस्टिक होने चाहिए और फैक्ट बेस्ड होने चाहिए। अभी कॉर्पस फंड की जो पोजीशन है उस पर कितना यील्ड होता है और एनुअल आउटगो कितना है, ये फैक्टर कंसीडर करने चाहिए। फिफ्थ पॉइंट पर लिखा गया है कि AIBPARC has already submitted its cost sheet to all concerned and requested to go through the same with care. यानी कि जो कॉस्ट होनी है उसकी कॉस्ट शीट AIBPARC सभी कंसर्न को सबमिट कर चुकी है और ज़रूरत पड़ने पर कभी भी उनको अथॉरिटी बुला सकती हैं। वो एक्सप्लेन करने को तैयार है कि कैसे बैंकिंग इंडस्ट्री जो मैनेजेबल कॉस्ट है उसके अंदर Pension updation कर सकती है। इसके अलावा यूनियन सभी कंसर्न से कंटिन्यूसली इस मामले पर फॉलोअप कर रही है। हमारा आपसे निवेदन है कि वीडियो को लाइक करना और शेयर करना ना भूलिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को कर दीजिए क्लिक, जिससे कि सभी वीडियो के अपडेट्स आपको मिलते रहें, क्योंकि ये चैनल आपका खुद का चैनल है, बैंकर्स का चैनल। धन्यवाद।